Hello friends, welcome to G K Nice. तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं, यूपी टेट एग्जाम दो हज़ार उन्नीस नज़दीक है। तो फ्रेंड्स, यूपी टेट एग्जाम दो हज़ार उन्नीस को ध्यान में रखते हुए आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन से संबंधित है। तो चलिए सभी क्वेश्चनों को कवर करते हैं, जान लेते हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को जो आपके यूपी टेट एग्जाम में आपकी बहुत ही हेल्प करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मानव के पेट में अमाशय रस की प्रकृति होती है, वह भोजन के पाचन में सहायता करता है। तो मानव के पेट में जो रस होता है उसकी जो प्रकृति होती है वो क्षारीय होती है और इसका कार्य क्या होता है, भोजन को पचाने में इसका कार्य होता है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मच्छरों द्वारा फैलने वाले रोगों का समुच्चय कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये तीन रोग हैं, मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया। ये तीनों रोग किससे फैलते हैं? मच्छरों से फैलते हैं। ठीक है, डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया ये बुखार है जो मच्छरों के द्वारा फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लैग रोग है। तो फ्लैग रोग एक जीवाणु जनित रोग है, यानी कि जीवाणु से होता है। फ्लैग रोग किससे होता है? जीवाणुओं से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वार नियंत्रण में आमतौर पर सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली औषधि है। तो देखिए, ज्वार यानी बुखार नियंत्रण में आमतौर पर सर्वाधिक प्रयोग में लाई जाने वाली औषधि है पैरासीटामोल। ठीक है, यदि आपको ज्वार है या बुखार, जिसको बुखार बोलते हैं, तो उसमें आप पैरासीटामोल ले सकते हैं, उससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है, नियंत्रण होता है ज्वार पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ दवाई लिखता है और साथ ही गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जी जरूर खाने का सुझाव देता है। यह मरीज किस रोग से पीड़ित होना चाहिए? तो फ्रेंड्स ये रोग होगा एनीमिया। कौन सा रोग? एनीमिया रोग होगा, जो लोहे की कमी से होता है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता? तो विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है, तो विटामिन के होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी आ, कौन सी है या उस बीमारी का नाम क्या है? तो स्कर्वी रोग जो होती है वो विटामिन सी की कमी से होती है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वाशियोरकर रोग नामक रोग किस के आ, कमी से होता है? तो फ्रेंड्स ये होता है आपकी प्रोटीन की कमी से। किसकी कमी से होता है? प्रोटीन की कमी से होता है और ये बच्चों में होने वाला रोग है। किनमें? बच्चों में होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायरस संक्रमण से होने वाला रोग है। तो जुकाम ये वायरस से होता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको टिक करना होगा। ठीक है, तो जुकाम वायरस संक्रमण से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गैस की गहन संलग्नता हीमोग्लोबिन से होती है? तो सी ओ की होती है। किसकी? सी ओ की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूहों के द्वारा फैलने वाला रोग है। तो फ्लैग रोग है, ये जीवाणु जनित रोग है। ठीक है, फ्लैग रोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे शरीर की किस अंग के द्वारा अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है? तो यकृत जो होता है हमारा लीवर, उसके द्वारा क्या होता है, अमोनिया यूरिया में बदलता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है। तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग है, ये आँख से संबंधित है। किससे संबंधित है? आँख से। तो फ्रेंड्स यदि क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और शेयर भी ज़रूर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धूम्रपान से होने वाला प्रमुख रोग है। तो कैंसर रोग है, ये फेफड़ों में होता है, ठीक है, फेफड़ों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षाभ ऊतक प्रणालियों के शरीर में कहाँ से मिलते हैं? तो ये श्वसनिका से मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया रोग होता है या किसके कारण होता है? तो मलेरिया रोग का जो ये एक जीवाणु है प्लाज्मोडियम फ्लासीफेरम, तो ये एक मलेरिया का इसके कारण होता है। किसके? प्लाज्मोडियम फ्लासीफेरा, इसके कारण क्या होता है, मलेरिया रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेंगू रोग का वाहक है। तो एंडीज मच्छर है। डेंगू किससे होता है? मच्छर के काटने से होता है। तो और उस मच्छर का नाम क्या है? एंडीज मच्छर, ठीक है ना। और आपको बता दें जो आ, मच्छर जो काट काटते हैं आपके फीमेल मच्छर काटते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पल्स पोलियो कार्यक्रम का उद्देश्य है। तो इसका उद्देश्य है पोलियो को संपूर्ण पोलियो का संपूर्ण उन्मूलन करना, ठीक है ना, यानी कि जड़ से ख़त्म करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलियो का कारण है। तो पोलियो जो होता है आपका विषाणु से होता है। किससे होता है? विषाणु से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो ये होता है आपका आमाशय में, ठीक है, क्या में? आमाशय में अधिकांश भाग जो आ, आ, पाचन संपन्न होता है वो आमाशय में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्न से किसमें सर्वाधिक आवश्यकता होती है? तो खनिज की सर्वाधिक आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मनुष्य को भोजन में केवल दूध, अंडे और रोटी दिया जाता है, ये वह सामान्यतः रोगी है। तो स्कर्वी रोगी है, ठीक है ना, विटामिन सी की कमी से। यदि विटामिन सी की कमी है तो आप दूध, अंडा, रोटी आदि ये खाइए, आपको विटामिन सी की यहाँ पर पूर्ति होगी। और विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी रोग होता है। इस रोग में क्या डॉक्टर क्या बताता है? दूध, अंडा और रोटी इसमें बताया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध से प्रो, प्राप्त प्रोटीन बहुत सी इकाइयों से मिलकर बना होता है, ये इकाइयाँ कहलाती है, तो ये कहलाती है अमीनो अम्ल, ठीक है ना, क्या होती है? अमीनो अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर किसी के भोजन में कार्बोहाइड्रेट और वसा की अधिकता होती है तो उसको हो जाता है, क्या होता है? मोटापा, ठीक है ना। यदि कार्बोहाइड्रेट और वसा अधिकतम मात्रा में मिलती है तो फैट चढ़ जाता है, यानी मोटापा चढ़ जाता है बॉडी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह रोग मक्खियों द्वारा फैलता है। इस रोग में पत, पतले दस्त होते हैं और खून भी आता है। यह बीमारी है पेचिस, ठीक है, कौन सी बीमारी है? पेचिस। इसको क्या बोलते हैं? अतिसार भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अतिसार, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूखा रोग किसकी कमी से होने वाला रोग है? तो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन की कमी से क्या होता है? सूखा रोग होता है। और सूखा रोग आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थमा बीमारी है, तो ये सांस की बीमारी है। अस्थमा किसकी बीमारी है? अस्थमा की। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपके यूपी टेट में आपकी बहुत ही हेल्प करेंगे, ठीक है, पर्यावरण अध्ययन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन बीमारियों के लिए डी पी टी का टीका लगाया जाता है? काली खांसी, डिप्थीरिया और टिटनेस। किसके लिए? इन तीनों के लिए डी पी टी का टीका लगाया जाता है। काली खांसी, डिप्थीरिया और टिटनेस के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? डी पी टी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन का रासायनिक नाम साइनोक्लोबिन साइनोकोबालामिन है? तो विटामिन बी बारह का नाम है। किसका? विटामिन बी बारह का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलियो जो पोलियो होता है वह दूषित जल और भोजन से होता है, ठीक है ना। बच्चों में जो पोलियो होता है दूषित जल और भोजन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ किसका रूप है? तो कार्बन डाइऑक्साइड का है। किसका? सी ओ टू का। कार्बन डाइऑक्साइड ये इसका ठोस रूप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संरक्षण या विनाश पुस्तक के लेखक हैं? तो सरला बहन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके यूपी टेट एग्जाम के लिए, संरक्षण या विनाश पुस्तक के लेखक सरला बहन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा रसायन आम पकाने में प्रयोग होता है जिसको कार्बो सॉरी का कार्बेट बोलते हैं? तो ये कैल्शियम कार्बोहाइड होता है, कार्बेट बोलते हैं सॉरी, आम को पकाने में प्रयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्रथम साहित्य स्रोत है? तो ऋग्वेद है, ठीक है, जो प्रथम साहित्य स्रोत था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नि चट्टान का उदाहरण है? तो बेसाल्ट। बेसाल्ट क्या है? अग्नि चट्टानों का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख धर्म के संस्थापक कौन है? तो गुरु नानक देव थे सिख धर्म के संस्थापक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता नापना नापने का यंत्र है? तो सिस्मोग्राफी है, ठीक है ना, सिस्मोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण हुई? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड के कारण हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिएक्टर पैमाने से किसकी तीव्रता नापी जाती है? तो ये भूकंप की नापी जाती है। किसकी? भूकंप की। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लास्ट क्वेश्चन है, भूकंप मापा जाता है रिएक्टर पैमाने से नापा जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ हमने चालीस क्वेश्चनों को कवर किया जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे, पर्यावरण अध्ययन से संबंधित थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। यूपी टेट में आपकी बहुत ही हेल्प करेंगे। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर ले ऐसी ही वीडियो पाने के लिए। Thanks for watching. Comments करके जरूर बताइए क्वेश्चन अच्छे लगे या नहीं।